सो आज मैं आपको नेचुरल स्किन केयर बताऊँगी अपना और मैं यही तीन प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ। So welcome to my channel. आज मैं अपना आपको मॉर्निंग स्किन केयर बताऊँगी, जिसके लिए सबसे पहले आप अपने बाल को साइड कर लीजिए। फिर सबसे पहला चीज़ है Face wash powder. तो मैं ये नेचुरल पाउडर यूज़ करती हूँ। मैंने अपने एक और वीडियो में बताया था कि मैं इसको किस तरह बनाती हूँ। तो इसमें सिंपल सी तीन चीज़ें हैं, बेसन, turmeric and orange peel powder. Orange peel powder optional है because I have pigmentation around my lips, तो इसलिए मैं ऑरेंज पील पाउडर यूज़ करती हूँ, which I have already mention in my that video. और फिर मैं इसमें डालूँगी ज़रा सा पानी। तो मैं यहाँ पे रेमेडी आपको शो कर दूँगी ताकि आपको कंप्लीट रेमेडी मिल जाए। और फिर मैं एक चम्मच ये वाला पाउडर ले करके अपने हाथ पे ही और थोड़ा सा उसमें पानी डाल के मैं उसको अच्छे से पेस्ट बना लूँगी कुछ इस तरह से। और उसके बाद फिर मैं अपने फेस पे इसको अप्लाई करूँगी। आप as a face pack apply कर सकते हैं, as a face scrub apply कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इस तरह से पूरे फेस पे हम अप्लाई कर लेंगे। आपको पूरे फेस पे स्प्रेड करना है, on the corner of your face, on your lips, on your dark circles also. ये डार्क सर्कल्स को भी फेड करेगा, आपकी स्किन को बहुत ही माइल्डली और बहुत अच्छे से क्लीन करेगा। तो मैं पूरे फेस पे इसको अप्लाई करके स्प्रेड कर लूँगी। और आप इसको नेक पे भी अप्लाई करिएगा। अभी मैं नहीं कर रही हूँ बिकॉज़ मैं रूम में हूँ तो थोड़ा गिर जाएगा इधर उधर, इसलिए नहीं तो आप ज़रूर अप्लाई करिए अपने नेक पे भी, ताकि आपके नेक का डिस्कलरेशन भी है वो भी आपका हटेगा और फेस और नेक का कलर सिमिलर रहेगा। तो इसलिए आपको नेक पे भी अप्लाई करना। और उसके बाद थोड़ा सा स्क्रब करके मैं इसको पाँच मिनट तक अपने फेस पे इसी तरह छोड़ देती हूँ। थोड़ा सा ड्राई हो जाता है और फिर मैं इसको वॉश कर लेती हूँ। ठीक है, तो अब वॉश करके मैं आपको शो कर रही हूँ। मैंने वॉश कर लिया अपने फेस को। अब टॉवल से आपको हल्का हल्का पैड ड्राई कर लेना है अपने फेस को, ज़्यादा रब नहीं करना है। और उसके बाद हम करेंगे अपना सेकंड स्टेप जो कि है Toner. मैंने ऑलरेडी ये Toner भी बता दिया है, बट मैं आपको फिर से बता देती हूँ कि मैंने लिया है एक चम्मच Aloe vera gel और उसमें 50 M L of water, because ये मेरा जो बॉटल है वो 50 एम एल का है। और मैंने इसको अच्छे से मिक्स करके स्टोर कर लिया है इस बॉटल में। स्प्रे बॉटल ज़्यादा अच्छा रहता है और आप इसको एक वीक तक स्टोर कर सकते हैं। एलोवेरा का वाटर बहुत ही ज़्यादा सूदिंग होता है ये Toner. और अगर आपको सूट करता है तो आप रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं मोस्टली यही यूज़ करती हूँ। Now come on to the third step जो कि है स्किन मॉइस्चराइज़र या सीरम या facial Oil, आप कुछ भी बोल सकते हैं। तो मैं यही वाला facial Oil यूज़ करती हूँ। दिस इज़ अमेजिंग. ये Kumkumadi oil है और ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल होता है, आयुर्वेदिक है ये। और आयुर्वेदा में भी इसको मेंशन किया गया है कि आपके स्किन ग्लोइंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो मैं यहाँ पे पाँच से छः ड्रॉप अपने हाथ पे ले करके अच्छे से इसको रब करती हूँ ताकि ये थोड़ा हीट हो जाए और हमारे स्किन में बहुत ही ईजिली पेनिट्रेट हो जाए। और उसके बाद फिर मैं इसको अच्छे से अप्लाई कर लेती हूँ और आपको बहुत ही रिलैक्सेशन मिलेगा जब आप इस तरह से रब करके और अपने फेस पे हाथ डालोगे, बहुत ही अच्छा लगता है। और उसके बाद फिर आप इसको हल्का सा टैप टैप करके पूरे ऑयल को अपने फेस पे डीपली पेनिट्रेट करवा सकते हो और थोड़ी देर के लिए ऑयली लगता है फॉर अबाउट फाइव मिनट्स और उसके बाद ही बहुत अच्छे से हमारे स्किन में एकदम एब्जॉर्ब हो जाता है। और उसके बाद ऑयली बिल्कुल नहीं लगता, एक बहुत ही स्मूथ सा फिनिश आता है हमारे स्किन पे, एक बहुत ही स्मूथ सा लुक आता है, बहुत ही शाइनी हमारा फेस लगता है। तो इस तरह से आप ज़रूर करिए, अच्छे से पैर ड्राई करिए, रब नहीं करिए इसको फेस पे, आपको इसको अपने हाथ में ही रब करना है और इसको अच्छे से फेस पे दबा दबा के अप्लाई कर लेना है। और आप देख सकते हो मेरा स्किन कितना ग्लोइंग लग रहा है।
इस ऑयल को अप्लाई करके। So yeah this was my minimal skin care routine. Thank you so much.